NewsClick में आपका स्वागत है। अभी हाल तक जो रफाल विवाद सुर्खियों पर छाया हुआ छाया हुआ था, वो अब लगभग खामोश पड़ता दिखाई दे रहा है। उसी दौर में अचानक दोबारा वही कंपनी रिलायंस अनिल धीरूभाई अंबानी ग्रुप एक बार दोबारा सुर्खियों पर हैं। इस बार हवाई रफाल जेट के मामले जेट के मामले में न होकर अब की बार नेवी के, नौसेना के नेवल शिप बिल्डिंग को लेकर वो चर्चा में आए हैं। पिछले कई सालों से सरकार को ये तय करना था कि वो किन शिपयार्ड्स को पब्लिक सेक्टर और प्राइवेट सेक्टर में अपने रिक्वेस्ट फॉर प्रपोजल के लिए इनवाइट करेगी। ये मामला अटका हुआ था क्योंकि Reliance naval and engineering company, जो कि अनिल धीरूभाई अंबानी ग्रुप का हिस्सा है, वो काफ़ी दिक्कतों से आ, का सामना कर रही थी और अपने आप को उसने लगभग बैंकरप्ट डिक्लेयर कर दिया था। साथ ही में नेवी ने उनके बैंक गारंटी कैंसिल कर दिए क्योंकि वो डिलीवरी नहीं दे पाई नेवल वेसल्स का जो कि उनको देना था। आईडीबीआई ने उनके खिलाफ कार्रवाई शुरू कर दी क्योंकि उनका पैसा उसके इंटरेस्ट पर जो इंस्टॉलमेंट्स मिलने थे वो रुक गए थे। लेकिन अभी अचानक जुलाई के पहले हफ्ते में सरकार ने रिलायंस नेवल को पाँच अन्य शिपयार्ड्स के साथ रिक्वेस्ट फॉर प्रपोजल देने के लिए आमंत्रित किया है। इस मामले में बातचीत के लिए आज हमारे साथ न्यूज़ क्लिक के रक्षा विशेषज्ञ डी रघुनंदन हैं। रघुनंदन, आपका एक बार फिर स्वागत है न्यूज़ क्लिक में। रघु, ये जो मामला सामने आया है कि इतने सालों के बाद जब सरकार को तय करना था कि रिलायंस नेवल एलिजिबल है कि नहीं है इस प्रोसेस में शामिल होने के लिए, तो सरकार ने अपना जो निर्णय दिखाया है वो साफ संकेत करता है कि उनके लिए ये कोई बड़ा मामला नहीं है। आप इसको किस तरह से देखते हो?
पहली बात तो ये है कि ये एक तीसरा आ, मौका दिया गया है रिलायंस नेवल को। पहले भी एक बार, जैसे आपने कहा, वो बैंक्रप्सी तक पहुँचने ही वाले थे, तो बाकी जितने उनके नेवल कॉन्ट्रैक्ट्स वगैरह थे वो सब रुके हुए थे। पर एक नया कॉन्ट्रैक्ट आ गया था जिसमें कि नेवी ने कुछ आमंत्रित किया था प्रपोजल। अब वो किससे करते? तो उस टाइम ज़्यादा लोग मिल नहीं रहे थे जो उस कंपटीशन में भाग ले सकते थे। तो उन्होंने कहा उस टाइम पे सरकार ने सोचा कि चलो इस मौके पे रिलायंस को एक मौका दिया जाए ताकि वो कम से कम अप्लाई तो कर ले। उस टाइम कुछ नहीं हुआ, पर अब की बार ये दोबारा एक मौका उनको दिया है आने के लिए। और मैं इस बात से काफ़ी हैरान हूँ, क्योंकि उनकी आर्थिक स्थिति बहुत ख़राब है इस कंपनी की। शिप बिल्डिंग एक ऐसा काम है और ये कॉन्ट्रैक्ट जो है ये पनडुब्बी प्रोजेक्ट 75 के अंतर्गत आता है, जिसमें स्ट्रेटेजिक पार्टनर को सरकार ने आइडेंटिफाई करना था। इसमें पैसे बहुत लगते हैं, पूंजी बहुत लगती है। और अगर आपके पास पूंजी नहीं है, आपकी अगर आर्थिक हालत इतनी ख़राब है कि आप बैंक के पास जाएँ और वो लोन ना दें आपको, तो आप कैसे बनाओगे? तो मेरे को ये बहुत मुश्किल हो रहा है ये समझने के लिए कि जब आपके पास हैं चार पाँच शिपयार्ड जो compete कर सकते हैं इस कॉन्ट्रैक्ट के लिए, तो आप पे ऐसी कौन सी मजबूरी थी कि आपने अडैक ग्रुप को इसमें इंक्लूड किया है? मैं तो हैरान हूँ इस बात।
इसमें एक और चीज़ नज़र आई रघु, जो कि बिजनेस स्टैंडर्ड में अजय शुक्ला ने अपने एक लेख में जिसका जिक्र किया है कि एक अंतर्विरोध नज़र आता है डिफेंस प्रोक्योरमेंट पॉलिसी में और स्ट्रैटेजिक पार्टनरशिप में। डीपीपी 2016 के अनुसार एक से तीन हज़ार करोड़ के जो भी कॉन्ट्रैक्ट्स होंगे उनके लिए निजी कंपनियों को एक क्रेडिट रेटिंग की ज़रूरत होती है, वो क्रेडिट रेटिंग ए होनी चाहिए, ठीक है। लेकिन स्ट्रैटेजिक पार्टनर्स के लिए जो रिक्वेस्ट फॉर इंफॉर्मेशन मांगा गया है, ये क्लासिफाइड डॉक्यूमेंट कहा जाता है, तो इसलिए ये पब्लिक डोमेन में नहीं है, सबको पता नहीं है इसके बारे में, लेकिन उसके मुताबिक पचास हज़ार तक करोड़ का भी अगर प्रोजेक्ट हो तो अगर कोई निजी कंपनी उसके लिए शामिल होना चाहती है तो उसे मात्र ट्रिपल बी क्रेडिट रेटिंग की ज़रूरत होगी। ये जो अंतर्विरोध है ये गले से उतर नहीं रहा है।
<laughs> पहली बात तो यह है कि इसमें थोड़ा एक स्पष्टीकरण है कि ये स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप के लिए ख़ास एक प्रोविज़न नहीं है। इस कॉन्ट्रैक्ट के लिए जो आरएफआई इश्यू किया गया है, जो कि कॉन्फिडेंशियल है जैसे आपने हाँ।
हम्म।
कहा, उसमें ये कंडीशन डाला गया कि इसमें ट्रिपल बी की रेटिंग है। ये भी मेरे से गल, गले से उतर नहीं रहा कि जो इतना बड़ा प्रोजेक्ट है, छह पनडुब्बी आपने बनाने हैं, बहुत लागत लगने वाली है उसमें, टाइम भी उसमें लगेगा, उसमें आपने डाइल्यूट करके ट्रिपल बी की रेटिंग पे आपने अगर मंजूरी दे दी तो बैंक के पास अगर जाएँगे तो बैंक के ऊपर एक दबाव पड़ता है कि दे दो क्योंकि स्ट्रेटेजिक प्रोजेक्ट है।
हम्म।
पर अगर इस ऐसे कंपनी के पास जाएँ, आरडैग जैसे अनिल धीरूभाई अंबानी ग्रुप, रिलायंस नेवल के पास अगर ठेका जाए, जिस कंपनी का रिकॉर्ड डिलीवरी में शून्य के बराबर है, जो पिछली बार उनको कॉन्ट्रैक्ट मिला था नेवी का, पाँच जहाज उन्होंने डिलीवर करने थे ऑफशोर पेट्रोल वेसल्स, एक भी डिलीवर नहीं कर पाए।
पाँच।
बैंक से पैसे लेते गए और उसको डुबोते गए कहीं पे। तो ऐसी कंपनी को आपने रिड्यूस्ड लेवल पे आपने ट्रिपल बी की रेटिंग पे भी अगर मंजूरी दे दी, कल तो ये कंपनी भी डूबेगी, पर कंपनी के साथ वो बैंक को भी लेके डूबेंगे और आपके स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप के सबमरीन के प्रोजेक्ट को भी लेके डूबेंगे।
यहाँ सरकार के पक्षपाती रवैया भी नज़र आता है, क्योंकि नेवी ने जब एक और शिपयार्ड थी एबीजी शिपयार्ड, जो कि बैंकरप्ट हो गई है, और वो बैंकरप्ट इसलिए हुई क्योंकि जब वो अपने कॉन्ट्रैक्टेड जहाज़ बनाकर नेवी को सौंप नहीं सकी तो नेवी ने उनके खिलाफ कार्रवाई करी और वो बैंक गारंटी कैंसिल हो गई और वो सारा पैसा उनका डूब गया।
वो तो बैंकरप्ट हो गया, वापस ले लिया बैंक।
लेकिन नेवी ने बैंक गारंटी रिलायंस नेवल की भी कैंसिल करी थी, लेकिन इधर फरवरी 2019 में आरबीआई ने एक सर्कुल सर्कुलर के द्वारा उनके खिलाफ जो इंसॉल्वेंसी ट्राइब्यूनल के सामने जो प्रोसेस चल रहा था उसको रोक दिया, तो उनको एक तरीके से मौका दोबारा दिया इसमें।
मैं उसी का जिक्र कर रहा था। उस प्रोजेक्ट में ये इसलिए उनको छूट दी गई कि सरकार को उस टाइम दिक्कत ये थी कि उन्होंने एक प्रोजेक्ट निकाला था जिसके लिए वो रिक्वेस्ट फॉर इंफॉर्मेशन या टेंडर कह लीजिए, टेंडर डॉक्यूमेंट्स इनवाइट करना था उनको। तो उनके पास दो शिपयार्ड नहीं मिल रहे थे जो उसको अप्लाई कर रहे थे। दो शिपयार्ड तो होने ही चाहिए, तो दूसरी शिपयार्ड कम से कम अप्लाई तो कर ले, इसलिए उन्होंने रिलायंस नेवल को छूट दिलवा दिया आरबीआई के थ्रू।
हम्म।
ये इसके पीछे कहानी है। पर मुझे लगता है कि एक और चीज़ पे हमें थोड़ा गौर करना चाहिए, और वो ये है रिलायंस ये नेवी के लिए, भारत के नौसेना के लिए और भारत सरकार के लिए भी, सामरिक दृष्टि से भी अगर आप देखेंगे, रिलायंस नेवल खुद में कुछ कंपनी तो था नहीं। उन्होंने पीपावाव शिपयार्ड जो था उसको इन्होंने खरीद लिया, जो एक आर्थिक संकट से गुजर रहा था उसको इन्होंने खरीद लिया। हमारे मुल्क में आज के दिन पीपावाव शिपयार्ड शिपिंग के इंडस्ट्री में शायद सबसे बेहतरीन इंफ्रास्ट्रक्चर है उनके पास, सबसे ज़्यादा एरिया है, छः सात बड़े वेसल्स शिप्स जहाज़ को साइमल्टेनियसली बनाने की, एक साथ बनाने की क्षमता रखते हैं।
एक साथ।
उनके पास फैसिलिटीज़ पीपावाव की इतनी अच्छी हैं कि भारत ने जब यूएस के साथ समझौता किया था लॉजिस्टिक्स अग्रीमेंट का, तब यूनाइटेड स्टेट्स नेवी ने पीपावाव शिपयार्ड यानी जो रिलायंस नेवल बना बाद में, उसको सेलेक्ट किया था कि यूएस नेवी के जितने जहाज़ हैं इंडियन ओशन के पास, उनका रिपेयर मेंटेनेंस पीपावाव में होगा।
नहीं तो
तो बात यहाँ आती है कि अगर रिलायंस नेवल डूब जाए तो इस इंफ्रास्ट्रक्चर का क्या होगा। तो इस चक्कर में कोई ना कोई रास्ता निकालने की कोशिश कर रहे हैं, पर अडैग अनिल धीरूभाई अंबानी ग्रुप की बस की नहीं है इसको चलाना। मेरा तो इसमें सुझाव यह है कि अगर आपने उस इंफ्रास्ट्रक्चर को बनाना है तो तुरंत पीपावाव शिपयार्ड जो रिलायंस नेवल है उसका राष्ट्रीयकरण किया जाए, नेशनलाइज किया जाए उस कंपनी को, और उस इंफ्रास्ट्रक्चर का फायदा उठाया जाए और ये तिगड़मबाजी को बंद कर दिया जाए।
धन्यवाद रघु। न्यूज़ क्लिक में अगर आपको हमारा कार्यक्रम पसंद आए या आपको कुछ कहना है तो ज़रूर हमें बताएँ। आज के लिए इतना ही।